आज हम लोग बात करेंगे attention insight सॉफ्टवेयर के बारे में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और यहाँ पर मैं आप लोगों को हेल्प करता हूँ एक बेटर सॉफ्टवेयर परचेजिंग डिसीजन लेने के लिए। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं attention insight के बारे में। ये एक टूल है जो कि अभी फ़िलहाल मिल रहा है appsumo पे डॉलर फिफ्टी नाइन का। तो आज हम लोग इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे कि क्या है ये, क्या चीज़ करता है ये, क्या इसके प्रोज है, क्या इसके कॉन्स है, किन्हें इसे लेना चाहिए और किन्हें इसे अवॉइड करना चाहिए। सो ये अभी फ़िलहाल appsumo पे मिल रहा है डॉलर फिफ्टी नाइन का फॉर लाइफ टाइम। इसका एफिलिएट लिंक नीचे आपको मिल जाएगा, मतलब अगर आप लोग उस लिंक से परचेस करोगे तो मुझे कमीशन मिलेगी बिना आपके किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट को पे किए हुए। इससे मुझे हेल्प मिलती है कि मैं इस टाइप के डिटेल्ड और अनबायस्ड वीडियोस कर पाऊँ आप लोगों के लिए। तो attention insight एक हीट मैप जनरेटर टूल है। हीट मैप बेसिकली हमें ये बताता है कि किसी भी पेज में, किसी भी इमेज में सबसे ज़्यादा अटेंशन कहाँ पे मिलती है। तो ये जो काम करता है, ये काम करता है एआई के बेसिस पे। यूजुअली जो अब तक ट्रेडिशनल हीट मैप जनरेटर्स होते थे, जैसे कि नील पटेल का क्रेजी एग, वो काम करता है क्लिक के बेसिस पे, माउस के बेसिस पे कि माउस अभी कहाँ है, एंड उसके बेसिस पे वो हीट मैप को जनरेट करता है। सो ये एक design analysis टूल है जो कि एआई का यूज़ करता है। बेसिकली ये देखता है कि ह्यूमन आई सबसे पहले कौन सी चीज़ पे अटेंशन देगी, कौन सी चीज़ सबसे पहले देखेगी इमेज में। तो विदाउट एनी फर्दर अडू मैं आप लोगों को सीधे स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, उसके डेमो बताता हूँ। तो जैसे आप लोग लॉगिन करेंगे इस टाइप की आप लोगों के पास स्क्रीन खुल जाएगी। बेसिकली ये मुझे बताएगा कि कौन सी इमेज में कहाँ पे अटेंशन मिल रही है। इमेज किस टाइप की हो सकती है, इमेज मेरा लैंडिंग पेज हो सकता है, मेरे ऐप की स्क्रीन हो सकती है, मेरा ई कॉमर्स हो सकता है, मेरा ईमेल सब्सक्राइबर का बटन हो सकता है, वो सारी चीज़ें बताएगा। तो जैसे यहाँ पर मैंने तीन चार लैंडिंग पेजेस अपलोड करके रखे हैं। ये रहा मेरा एक लैंडिंग पेज। अब मुझे इसमें देखना है कि अटेंशन कहाँ पे सबसे पहले जाएगी। तो मैं attention हीट मैप को यहाँ पे ऑन करूँगा एंड रेड पे सबसे ज़्यादा, फिर उसके बाद हमारे पास ऑरेंज, फिर ग्रीन, फिर ब्लू। तो इस टाइप से मेरी अटेंशन जाएगी। एंड then यहाँ पे मैं परसेंटेज ऑफ अटेंशन भी देख सकता हूँ कि 41% यहाँ पे जाएगी, 3% लॉगिन पे जाएगी एंड रजिस्टर पर भी जाएगी। तो ये एक अप्रोप्रिएट सिनेरियो है। मैं नहीं चाहता कि मेरे लोगोस पे आए, यहाँ पे अटेंशन आए, ऊपर मेन्यू बार पे अटेंशन जा रही है, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो ये मेरे लिए एक प्रॉपर है। एंड जैसे मान लो मैं चाहता हूँ कि इस ग्राफिक पे कितनी अटेंशन आ रही है, मैं वो भी देख लूँ। तो मैं यहाँ पे डाल दूँगा, यहाँ पे मैं ग्राफिक डालूंगा, यहाँ पे मैं कैलकुलेट अटेंशन करूँगा एंड ये मेरे को यहाँ पे एक रफ परसेंटेज दे देगा कि ये यहाँ पर आ रही है मेरी 36% मेरी अटेंशन यहाँ पर आ रही है, बाकी की मेरी यहाँ पर आ रही है। इसी टाइप से ये भी मेरे पास एक इमेज है, ये भी मुझे काफ़ी अच्छी लगी थी। अब अगर मैं इसका attention हीट मैप देखूँ तो यहाँ पे काफ़ी सारी अटेंशन आ रही है, फिर यहाँ पर है और यहाँ पर भी है। परसेंटेज ऑफ अटेंशन की बात करूँ तो यहाँ पे 2% है, मैं यहाँ पे 3% चाह रहा हूँ। तो ये दिखने में अच्छा लग रहा है लेकिन मेरे यूज़ केस के हिसाब से अच्छा नहीं है। डिपेंड करता है कि आपका यूज़ केस कैसा है। अगर आपको अटेंशन इमेज वाले पार्ट पे चाहिए तो आप लोग उस तरह की लैंडिंग पेजेस को डिज़ाइन करें। मुझे चाहिए कि जो मेरा कॉल टू एक्शन बटन है वहाँ पे आए और जो मेरा टेक्स्ट है वहाँ पे सबसे पहले अटेंशन आए। तो ये मैं इसको रिजेक्ट कर दूंगा क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी परसेंटेज ऑफ अटेंशन मेरी यहाँ पर आ रही है। जैसे अभी अगर मैं इसका यहाँ पे करूँ, कैलकुलेट करूँ, तो इसकी जो हम लोग यहाँ पे अटेंशन को कैलकुलेट करेंगे and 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 thirty nine percent मेरी इस ग्राफिक के ऊपर आ रही है जो कि काफ़ी हाई है। उसके बाद means it is graphic intensive, तो मुझे चाहिए कि टेक्स्ट पे आए। फिर इसी टाइप से मेरी एक और ये भी इमेज है, यहाँ पे भी मैंने अटेंशन हीट मैप्स लगा के रखा है, ये भी ठीक ठाक इमेज है। फिर यहाँ पर भी मेरी एक इमेज है। अब इसमें देखो एक क्या प्रॉब्लम हो रही है, यहाँ पे सर्च बार पे, सर्च बार पे मेरा फाइव फाइव परसेंट का अटेंशन जा रहा है जो कि मैं नहीं चाहता। तो ये वाली इमेज को मैं हटा दूंगा, मैं नहीं चाहता कि सर्च पे जाए, मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले उसका इस टेक्स्ट पर आए या फिर एक ग्राफिक पर आए। तो अटेंशन, परसेंटेज ऑफ अटेंशन, तो मैं इस इमेज को भी यहाँ से हटा दूंगा। फिर एक और यहाँ पे मैंने टेस्टिंग के लिए डाल के रखी है वाली इमेज, जैसे अगर मैं इस पर अटेंशन डालता हूँ तो ये इमेज पर आ रही है, प्लस ये यहाँ पर भी आ रहा है। परसेंटेज ऑफ अटेंशन देखूँ तो जो मेरा नीचे सी टी है यहाँ पे थ्री परसेंट आ रहा है, यहाँ पे थ्री परसेंट आ रहा है और टेक्स्ट पर भी आ रहा है और लोगों पर भी आ रहा है। तो this is a proper image for me, जो मेरा यूज़ केस है कि मुझे यहाँ पे सी टी ए पे अटेंशन चाहिए और मेरे टेक्स्ट पे अटेंशन चाहिए, उस यूज़ केस के हिसाब से मैं ये वाली इमेज को सिलेक्ट करूँगा। तो सबसे पहले आप लोगों के लिए एक यूज़ केस होना चाहिए कि आप लोग किस टाइप से इस टूल का यूज़ करोगे एंड then यहाँ पे अपलोड करके अपने लिए डिसीजन, एक बेटर डिसीजन ले पाओगे। अब यहाँ पर एक कंपैरिजन का भी ऑप्शन है, मैं ये भी आपको बता देता हूँ, ये भी इंटरेस्टिंग है। कंपैरिजन में जैसे ये स्टोरीज है, अब मान लो मुझे यहाँ पे एड्स रन करने हैं, तो यहाँ पर मैंने इंस्टाग्राम स्टोरी एड्स रन करने हैं मुझे, तो यहाँ पर मेरे पास one two three four and five, ये मेरे पास पांच इमेजेस हैं। अब मैं चाहता हूँ जो मेरा सबसे पहले अटेंशन जाए वो जाए इस टेक्स्ट के ऊपर एंड थोड़ी बहुत ग्राफिक के ऊपर, मतलब ऐसे पूरी स्क्रीन में फैली हुई नहीं रहे। अब यहाँ पर एक क्लैरिटी भी बताता है, क्लैरिटी इज बेसिकली कि कितनी इमेज आपकी क्लीन है। अब ये क्लैरिटी स्कोर कैसे बताता है, क्या इसमें फैक्टर्स रहते हैं, किस टाइप से इसे इंप्रूव कर दिया जाता है, तो ये चीज़ ये टूल नहीं बताता है। तो अभी आज के इस वीडियो में मैं क्लैरिटी पे ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, clarity above sixty is good and हम लोग यहाँ पे फोकस करेंगे मेनली अटेंशन और HeatMap के ऊपर ही। तो ये मेरे पांच इमेजेस हैं। अब मैं यहाँ पे HeatMap इसका ऑन करता हूँ तो ये रहा मेरा HeatMap. अब जैसे वाली इमेज में ये इमेज ठीक है, लेकिन यहाँ पर इट इज़ डिसेंट। फिर यहाँ पर इस स्क्रीन टू में यहाँ पे मेरा HeatMap आ रहा है, फिर यहाँ पर भी आ रहा है और यहाँ पर भी आ रहा है। मैं नहीं चाहता कि मेरे पूरे अटेंशन इधर उधर उधर तीन जगह पर रहे, तो मैं इसको डिस्कार्ड कर दूंगा। फिर ये है मेरा HeatMap, ये डिसेंट है। फिर ये भी है, ये भी डिसेंट है, यहाँ पर भी मेरे पास ऊपर आ रहा है HeatMap और फेस पर आ रहा है, ठीक है।
एंड ठीक है, ये वाली इमेज मुझे बेस्ट लग रही है। तो अब मैं यहाँ पे परसेंटेज ऑफ अटेंशन भी ऑन कर दूंगा। तो यहाँ पर 51% आ रहा है, यहाँ पे 18% सी टी है बस। तो इसको मैं फ़िलहाल इस इमेज को मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। तो ये वाली इमेज मेरे पास बची है एंड इसके बाद ये वाली इमेज भी अच्छी है, 51% सी टी ए यहाँ पर भी आ रहा है। लेकिन इसमें जैसे कि मैंने कहा था कि यहाँ पे अटेंशन अलग-अलग जगह पर जा रही है, तो मैं इस इमेज को भी डिस्कार्ड कर दूंगा। फिर ये रहा यहाँ पे 61% का सी टी ए इसके ऊपर, तो ये इमेज मेरे लिए एक अच्छी है। एंड then ये वाली भी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, 73%। तो मैं इन पांचों में से इन तीन इमेज का यूज़ करूँगा अपने फेसबुक एड्स के लिए एंड then वहाँ पर मैं इसकी ए बी टेस्टिंग करूँगा। अब ये जो टूल है ये ए बी टेस्टिंग को रिप्लेस नहीं करेगा जो ट्रेडिशनल ए बी टेस्टिंग होती है। ट्रेडिशनल आप लोग डेटा के थ्रू जो टेस्टिंग करते हो, अलग-अलग यूज़र्स को अलग-अलग इमेज दिखाते हो, देन उनके रिस्पॉन्सेज कलेक्ट करते हो एंड देन रिजल्ट पे कंक्लूड करते हो, ये उसके लिए नहीं है। ये चीज़ बेसिकली आपके उस स्टेप के पहले एक फिल्टरेशन का काम करेगा कि यहाँ पे मेरे पास पांच इमेज है, मैं पांचों इमेज पे टेस्ट नहीं करूँगा, पांचों इमेज पे ऐड नहीं रन करूँगा, सिर्फ तीन ही इमेजेस पे ऐड रन करके देखूंगा जो मुझे सफिशिएंट लग रही है। प्लस इस टूल का यूज़ वहाँ पर भी हो सकता है जहाँ पे ए बी टेस्टिंग अवेलेबल नहीं हो, या फिर अफोर्डेबल नहीं हो, या फिर उतना टाइम नहीं हो। फॉर एग्जाम्पल मेरे को एक ऐप बनाना है, मेरे को क्विकली एक ऐप की डिज़ाइन है मेरे पास तीन चार, अब मुझे उसमें से सिलेक्ट करना है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं उसके बैठ के ए बी टेस्टिंग करते रहूँ, तीन चार महीने रिजल्ट का वेट करते रहूँ। उस सिनेरियो में भी ये वाला टूल मुझे काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो आसान भाषा में समझाऊं तो ये एक design analysis टूल है जो कि आप लोगों को हेल्प करता है एक बेटर डिज़ाइन बनाने में जो कि ज़्यादा कन्वर्ट होगी। अब अगर मैं इसके प्लान्स की बात करूं तो ये स्टार्ट होता है डॉलर फिफ्टी नाइन से एंड नीचे नीचे आ जाऊं तो डॉलर फिफ्टी नाइन में आप लोग सौ डिज़ाइंस एक महीने की बना सकते हो। जैसे यहाँ पर मैं अगर एक इमेज को अपलोड कर दूंगा तो ये मेरी एक डिज़ाइन हो गई, फिर ये दूसरी डिज़ाइन हो गई, इस टाइप से यहाँ पे मेरी पांच डिज़ाइंस हो गई हैं। तो सौ डिज़ाइंस एक महीने, it is decent, it is sufficient for me. उस टाइप से यहाँ पे 200 डिज़ाइंस भी अगर आप लोग ज़्यादा चाहते हो तो 118 का ले लो, या फिर अगर 300 डिज़ाइंस चाहते हो तो वन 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 सेवन सेवन का ले लो। अब यहाँ पे रिमूव ब्रांडिंग का भी ऑप्शन है। ब्रांडिंग क्या है, जैसे ही आप लोग यहाँ पे करते हो तो ये नीचे आप लोगों को दिख रहा है, ये जो नीचे, अ, राइट हैंड कॉर्नर पे दिख रहा है, ये लोग एक वाटर मार्क दे देते हैं। तो अगर आपको ये वाटर मार्क भी रिमूव करना है तब आपको इसका एक थोड़ा हायर वेरिएंट लेना पड़ेगा 177 का। फॉर मी मेरे लिए मैटर नहीं करता है लोग वाटर मार्क दे कि नहीं दे, मुझे डाउनलोड नहीं करनी है, मुझे तो बस अपनी डिज़ाइंस को टेस्ट करना है। मेरे हिसाब से अभी तो इसकी प्राइसिंग काफ़ी अच्छी है। अगर मैं इसको एक पॉपुलर, अ, हीट मैप टूल से कैलकुलेट करूँ तो जो क्रेजी एग है इसकी प्राइस यहाँ पे डॉलर ट्वेंटी फोर से स्टार्ट होती है और जाती है dollar two forty nine per month के लिए। तो it is very it is very expensive. Heat map जो जनरेटर टूल्स रहते हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव रहते हैं। नाउ नील पटेल का जो है वो यूजुअली माउस पे डिपेंड करता है, तो ये डेटा भी कलेक्ट करता है। यूज़र से आपको डेटा की परमिशन लेनी पड़ेगी कि हम आपके माउस क्लिक्स को ट्रैक करेंगे, तो ये चीज़ यहाँ पे डेटा कलेक्ट करेगी। यहाँ पे कोई डेटा कलेक्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है।
एंड यहाँ पर क्रेजी एग में टाइम लगेगा, एक से दो महीने तक वो देखेगा, बहुत सारे यूजर्स आएंगे, दस बीस हज़ार यूजर्स आएंगे, तब उसके पास एक प्रॉपर डेटा होगा। attention insight में आपको टाइम नहीं लगेगा, इंस्टेंटली आप लोगों को रिजल्ट्स मिल जाएंगे। अब मैं attention insight की बात करूँ तो ये लोग यूरोपियन यूनियन से आते हैं, एक से दस लोगों की इनकी टीम है, सीड फंडिंग इन्हें मिल चुकी है एंड अराउंड यूरो दो लाख दो लाख यूरो की इनको टी इनको फंडिंग मिल चुकी है। सो इट लुक्स गुड, पिछले साल ही फाउंड हुई है तो it is still new. So ये अभी नई कंपनी है एंड काफ़ी इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं इसमें एंड काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव करी जा रही है। अब जैसे इनका Product Roadmap भी है, रोड मैप हमेशा मुझे हर नए प्रोडक्ट का देखना काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये चीज़ें हैं जो इन्होंने करी है। क्रोम एक्सटेंशन इनका आ गया है, यहाँ पे इनका क्रोम एक्सटेंशन भी है, मैं यहाँ पे स्कैन कर सकता हूँ। जैसे ही मैं स्कैन पे क्लिक करूँगा वो बेसिकली इस इमेज का स्क्रीनशॉट ले लेगा एंड then यहाँ से स्कैन करके मुझे उसका एनालिसिस रिपोर्ट दे देगा। वैसे इनके प्लगइन्स भी आ गए हैं, अडोबी एक्सडी के लिए, स्केच के लिए है, कुछ वीडियो लेसन्स भी है और इस टाइप से इनके प्लगइन्स भी हैं। तो अगर आप लोग अडोबी एक्सडी या स्केच का यूज़ करते हैं तो डायरेक्ट इसको वहाँ पे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ और भी है जो इनकी चीज़ें आने वाली हैं क्यू फोर के लिए, जो इनके लिए जो आने वाली चीज़ें हैं वो भी इन्होंने यहाँ पे लिख के रखी है कि क्या क्या चीज़ें फ्यूचर में आएंगी। तो it is good, it looks good. इनके पास 2021 तक का प्लान है। तो अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज की बात करूं तो ये डेटा कलेक्ट नहीं करता यूजर्स का, ये एक अच्छी बात है। यहाँ पे आपको 100 डिज़ाइंस पर मंथ मिल जाती है जो कि बहुत सारे लोगों के लिए सफिशिएंट रहेगी। अगर आप लोग चाहो तो और बड़ा वाला प्लान भी ले सकते हो। फिर यहाँ पर टेस्ट जो रहते हैं वो टाइम नहीं लेते हैं। अगर मैं ट्रेडिशनल तरीके से करूँ या ए बी टेस्टिंग भी करूँ या फिर क्लिक वाली टेस्टिंग भी करूँ तो भी मुझे काफ़ी टाइम लगेगा, उसके रिजल्ट्स आने में दो महीने लग जाएंगे। तो ये जो स्टार्टअप्स हैं, जो मेरे जैसे जो सोलोप्रेन्योर्स हैं, उन लोगों के लिए काफ़ी एक अच्छा टूल होने वाला है। फिर आप लोग इस टूल को कॉम्पिटिटर्स के वेबसाइट पे भी यूज़ कर सकते हो, उनके लैंडिंग पेजेस पे भी यूज़ करके देख सकते हो कि वो लोग किस टाइप का अटेंशन ग्रैब करते हैं, वो लोग किस टाइप का HeatMap अपने यूज़र्स के लिए रखते हैं। फिर यहाँ पर है इनका सपोर्ट। जो इनका सपोर्ट है वो मेरे केस में काफ़ी फास्ट था, अच्छा भी था। जो भी मुझे प्रॉब्लम्स आई थी वो इन्होंने सॉल्व कर दी थी and they are friendly at least for now. अब अगर मैं इसके कॉन्स की बात करूं तो जो इसका, जैसे कि मैंने कहा इसका सपोर्ट अच्छा है, लेकिन यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट है ये काफ़ी नया है एंड इसमें काफ़ी सारे बग्स भी मिलेंगे आप लोगों को। जैसे यहाँ पर मैं आप लोगों को अपना बग बताता हूँ, तो ये रही मेरी स्टडी। अगर मैं यहाँ पे स्टडीज़ पे जाऊँ एंड यहाँ पर मैं जाता हूँ स्टोरी कंपैरिजन्स में मैं जाता हूँ, यहाँ पर मैं गया स्टोरीज़ पे, तो यहाँ पर मेरी एक इमेज लोड हो रही थी एंड then बाकी इमेजेस यहाँ पर मेरी लोड नहीं हो रही थी, पता नहीं क्यों। फिर मैंने सपोर्ट से बात करी तो जैसे कि मैंने कहा कि इनका सपोर्ट फास्ट है तो उन्होंने क्विकली मेरी क्वेरीज को सॉल्व कर दिया। तो सपोर्ट अच्छा है, लेकिन इन लोगों का प्रोडक्ट अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं है। इसमें कहीं कहीं बग्स आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी इंप्रूवमेंट्स होंगे इसमें फ्यूचर में एंड काफ़ी सारी चीज़ें आपको चेंजेस मिलेंगे इसमें, यूआई में चेंजेस मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज होगी होगी। It is very new, it is still in beta in my opinion. काफ़ी सारे यहाँ पे इंप्रूवमेंट्स की ज़रूरत है।
अब यहाँ पर एक और जो इसका कॉन है वो है इसके ब्रांडिंग। बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं है कि इन्होंने यहाँ पे नीचे अपनी ब्रांडिंग दे के रखी है। तो आप लोग अगर 59 वाला प्लान लेते हो, डॉलर फिफ्टी नाइन वाला, तो उसमें आपको नीचे इनकी ब्रांडिंग देखने को मिलेगी, इनका एक वाटरमार्क देखने को मिलेगा। तीसरा कौन है कि इट इज़ गुड, लेकिन ये आपके ट्रेडिशनल ए बी टेस्टिंग को रिप्लेस नहीं कर सकता। ये टूल उसके लिए बनाया भी नहीं है। तो अगर आप लोग ट्रेडिशनल ए बी टेस्टिंग करते हो तो फिर ये टूल उसमें उसको रिप्लेस नहीं करेगा। सो क्या ये टूल आप लोगों को लेना चाहिए? मेरे हिसाब से अगर आप लोग एक स्टार्टअप है, अगर आप लोग डिज़ाइंस काफ़ी करते हैं, अगर आप लोग बहुत सारी कन्वर्जन रिलेटेड काम करते हैं, तो फिर ये टूल आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। और अगर आप लोगों ने कोई भी HeatMap नहीं यूज़ किया है आज तक, तो ये एक अच्छा HeatMap रहेगा स्टार्टिंग करने के लिए। एंड जैसे मैं हूँ, मैं यहाँ पे काफ़ी सारे काम करता हूँ, मैं ऐप के ऊपर काम करता हूँ, मैं वेबसाइट्स के ऊपर काम करता हूँ, मैं यूट्यूब थंबनेल्स और काफ़ी सारी डिज़ाइनिंग्स के ऊपर भी काम करता हूँ। तो मेरे लिए ये टूल काफ़ी अच्छा होने वाला है क्योंकि मैं इसको फ्रीक्वेंटली यूज़ करने वाला हूँ। तो अगर आप लोग फ्रीक्वेंटली यूज़ करने वाले हो, अगर आप लोगों का ई कॉमर्स स्टोर है, कोई ऐप है, कोई लैंडिंग पेजेस बनाते हो, कोई भी ऐसा काम करते हो जिसमें कन्वर्जन की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, जहाँ पे आप चाहते हो कि कन्वर्ट हो, कोई कोर्सेज वगैरह सेल कर रहे हो, कुछ भी आप चीज़ें सेल कर रहे हो, तो फिर ये वाला HeatMap आपको काम में आने वाला है। अगर आप लोगों का सिंपल एक ब्लॉग है तो मेरे हिसाब से ये HeatMap आप लोगों के लिए उतना वर्थ इट नहीं रहेगा एट प्रेजेंट। इंस्टेड कि आप लोग किसी और एस ई ओ टूल्स पे स्पेंड करो, वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। So that will be all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा। नीचे आपको मेरे लिंक्स मिल जाएंगे, अगर आप लोग चाहते हैं तो चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं उन लिंक से परचेज करके। So that will be all and I will see you guys in the next one. Goodbye.